परिचय आज रिया का जन्म दिन है उसने अपनी क्लास के हर साथी को तीन चॉकलेट देने का फैसला किया है अब तक वह पाँच दोस्तों को चॉकलेट दे चुकी है इसलिए उसने पंदरा चॉकलेट दे दी है कुछ ही देर में 35 विद्यार्थियों वाली पूरी क्लास को चॉकलेट बाटने का उसका काम खत्म हो जाता है रिया ने कुल मिला कर कितनी चॉकलेट बाटी क्या हमें इस सवाल का जवाब पाने के लिए 35 को तीन से गुणा करनी होगी या इसका कोई और तरीका भी है इस पार्ट में हम गुणा के बारे में विस्तार से अध्यान करेंगे आओ सीखें गुणा के गुण धर्मों की सूची बनाना दस, सौ और हजार से संख्याओं को गुणा करना दो अंकवाली संख्याओं को गुणा करना गुणा से संबंधित तथ्य बताना लैटिस, मुल्टिप्लिकेशन, अल्गोरिद्म का प्रयोग करके बड़ी संख्याओं को गुणा करना गुणा करना हमने अभी रियाद्वारा अपने पाँच दोस्तों को दी गई चौकलिट की संख्या की गणना की जो थी तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन बराबर पंद्रा अगर आप ध्यान दें तो पाएंगे कि तीन की संख्या पाँच बार नजर आ रही है इसलिए हम इसे पाँच गुणा तीन बराबर पंद्रा भी लिख सकते हैं आईए एक और उदारण लेते हैं छे जमा छे जमा छे बराबर अठारह हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं तीन गुणा छे बराबर अठारह क्योंकि छे तीन बार आ रहा है गुणा के गुणधर्म एक आईए अब गुणा के कुछ गुणधर्मों को देखते हैं एक गुणा एक बराबर एक चार गुणा एक बराबर चार इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी संख्या को एक से गुणा करें, तो परिणाम वही संख्या होगी आईए इसके एक और गुण धर्म पर नजर डालें एक गुणा शून्य बराबर शून्य चार गुणा शून्य बराबर शून्य इसका अर्थ ये हुआ कि अगर आप किसी भी संख्या की गुणा शून्य से करेंगे, तो नतीजा होगा शून्य गुणा संबंधी गुण धर्म दो, यहां गुणा का एक और गुण धर्म बताया जा रहा है 6 और 5, दो संख्याएं लेकर उन्हें आपस में गुणा कीजिए हम इन संख्याओं को दो तरह से आपस में गुणा कर सकते हैं हम या तो 6 की गुणा 5 से कर सकते हैं या 5 की गुणा 6 से कर सकते हैं 6 गुणा 5 बराबर 30 5 गुणा 6 बराबर 30 अब दो और संख्याएं लेते हैं 7 और 3 हम फिर इन्हें दो तरह से आपस में गुणा करेंगे पहले हम 7 की गुणा 3 से करेंगे और फिर 3 की गुणा 7 से करेंगे 7 गुणा 3 बराबर 21 3 गुणा 7 बराबर 21 हमने ये देखा कि संख्याओं का क्रम कुछ भी क्यों नहों गुणा करने पर उनका पनिनाम एक साही रहता है 10, 100 और 1000 से गुणा आईए अब जाने कि संख्याओं को 10, 100 और 1000 से गुणा कैसे की जाए जब हम किसी संख्या को 10 से गुणा करते हैं तो यदि उसकी दाई और 10 जोड़ दें तो हमें परिणाम मिल जाता है आईए साथ की गुणा 10 से करें यदि हम साथ के दाई और एक 0 लगा दें तो परिणाम होगा 70 इसी तरह अगर 36 की गुणा 10 से करें तो परिणाम होगा 360 यदि 47 की गुणा 10 से करें तो परिणाम होगा 470 जब हम किसी संख्या की गुणा 100 से करते हैं तो हम उस संख्या की दाई और 2 0 लगा देते हैं और उससे हमें परिणाम मिल जाता है आईए बारह को सो से गुणा करते हैं हम बारह के दाई तरफ दो जीरो लगा देंगे जिससे परिणाम मिलेगा 1200, 1200 इसी तरह हम 43 की गुणा 100 से करके 4300 परिणाम पाएंगे जब हम किसी संख्या की गुणा 1000 से करते हैं तो हम उस संख्या के दाई ओर 3-0 लगा देते हैं और हमें परिणाम मिल जाता है। आईए 8 की गुणा 1000 से करते हैं. 8 के दाई तरफ 3-0 लगा दीजिए और आपको 8-1000 परिणाम मिल जाएगा। इसी तरह हम 4 की गुणा 1000 से करें तो परिणाम होगा 4000। दो अंक वाली संख्याओं की गुणा आईए सीखें कि दो अंक वाली संख्याओं की गुणा कैसे की जाती है आईए 63 की गुणा करते हैं 4 से पहले 3 की गुणा करेंगे 4 से 4 गुणा 3 बराबर 12 अब 2 को इकाई वाली जगह पर लाइन के नीचे रखिए और 1 को दहाई वाली जगह पर उपर रखिए इसके बाद 6 की गुणा 4 से करिए और 1 को 6 के उपर रखिए 4 गुणा 6 जमा 1 पराबर 25 25 को लाइन के नीचे रखिए उत्तर है 252 आईए अब 32 की गुणा 12 से करते हैं एक चार पाने के लिए 2 की गुणा 2 से करिए चार को लाइन के नीचे इकाई वाली जगह पर रखिए दो इसके बाद 3 की गुणा 2 से करिए उत्तर होगा 6 6 को लाइन के नीचे दहाई वाली जगह पर रखिए तीन, चार के नीचे एक क्रोस लगाईए चार, दो की गुणा 1 से कीजिए दो को 6 के नीचे रखिए तीन की गुणा 1 से कीजिए तीन को दो की बाई तरफ रखिए अब इन संख्याओं को जोड दीजिए उत्तर होगा 384 अब समय है आसान तरीके से बड़ी संख्याओं की गुणा करना सीखना इसके लिए लैटिस मल्टिप्लिकेशन अलगोरिदम का इस्तेमाल किया जाता है अलगोरिदम में कतारों और कॉलमों से बने एक गृड का प्रयोग किया जाता है कितनी कतारें और कॉलम होंगे उनकी संख्या का फैसला गुणा की जाने वाली संख्याओं में मौजूद अंकों की संख्याओं के आधार पर होगा अगर दो अंक वाली किसी संख्या की गुणा दो अंक वाली ही किसी और संख्या से होगी तो दो कॉलम और दो कतारे बनानी होंगी दूसरे शब्दों में इस grid में चार cell होंगे Grid में हर cell दो-दो हिस्सों में diagonal यानि विकर्ण रेखा से बटा होगा उपर वाला त्रिभुज दहाई वाले स्थान के लिए है और नीचे वाला त्रिभुज इकाई वाले स्थान के लिए आईए अब दो अंक वाली संख्याओं को गुणा करने के लिए इस grid का प्रयोग करें आईए lattice multiplication algorithm का इस्तेमाल करके 56 की गुणा 14 से करें 56 उपर लिखिए और 14 उसके नीचे लिखिए पहले एक और पांच की गुणा करें पांच को इकाई वाली जगह पर रखें और 0 को दहाई वाली जगह पर इसके बाद 4 और 5 की गुणा करके 20 प्राप्त करें अब 20 की 0 को इकाई वाली जगह पर रखें और 2 को दहाई वाली जगह पर इसके बाद 1 और 6 की गुणा करें 6 को इकाई वाली जगह पर रखें और 0 को दहाई वाली जगह पर रखें आखिर में 4 और 6 की गुणा करें नतीजा होगा 24 2 को 10 वाली जगह पर रखें और 4 को 1 वाली जगह पर रखें अब हर विकरणी कॉलम में संख्याओं को जोड़ें और इसकी शुर्वात नीचे से करें 4 बराबर 4 6 जमाद 2 जमाद 0 बराबर 8 0 जमाद 2 जमाद 2 बराबर 7 शून्य पराबर शून्य अब परिणाम को बाए से दाय की ओर पढ़ें यानि शून्य साथ आठ चार यानि साथ सो चौरासी इसलिए हम कह सकते हैं कि चौदह गुणा चपन बराबर साथ सो चौरासी हमने क्या चर्चा की? अगर किसी संख्या की गुणा शून्य से की जाती है तो परिणाम भी शून्य ही होगा यदि किसी संख्या की गुणा एक से की जाती है तो परिणाम वह संख्या ही होगी अगर किसी संख्या की गुणा 10, 100 या 1000 से की जाती है तो उस संख्या के पीछे उतनी ही 0 लगा दी जाएंगी जितनी 10, 100 या 1000 में होती है दो संख्याओं को किसी भी क्रम में गुणा करने पर परिणाम वही रहता है बड़ी संख्याओं की गुणा Lattice Multiplication Algorithm का इस्तेमाल करके की जाती है